I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita, Vishnu is trying to persuade the prince that he should do his duty. Hello friends, so welcome to my channel, so today we are going to talk about the first and the first time we are going to talk about the atom bomb which was built, when did he have created it and how did he turn the lord and the kristian from the temple and the kristian from the temple, or what did he say to it? So we will see it in this video last week. Because this video is very interesting. So first of all, we will know that the second World War was, the use of atom bomb. का जो यूज़ वा क्यों हुआ तो 1939 और 1945 के बीच में यह जो वर्ल्ड वार था यह चला था तो उस टाइम अलग-अलग जगह पे दुनिया के अलग-अलग जगह पे युद्ध हो रहे थे जैसे जर्मनी भी लड़ रहा था तो इधर एसिया में हमारे एसिया में यहां पे एक जापान था तो जापान एक बहुत बड़ी पावर के रूप में उभर रहा था यहां पे और जापान ने चाहता था कि जो एसिया है एसिया में मेरा पूरा का पूरा अधिकार हो अब एसिया में आपका रशिया भी आता है और चाइन भी आता है तो जुलाई 1937 में जापान ने चाइनिस लोगों पर अटेक कर दिया और दिसंबर 1937 तक पूरे चाइना पर जापानियों का अधिकार हो गया था कबजा कर दिया था उन्होंने तो उस टाइम जापानियों की जो पॉलिसी थी वह यह थी कि नौर्थ डारेक्शन मे को यह समझोता हुआ जिससे सोवियत संग के साथ इन्होंने लड़ाई करना बंद कर दिया तो आप इन्होंने ध्यान देना शुरू कर दिया था साउथ की तरब और साउथ में उस टाइम थे अमेरिका और ब्रिटिश का जो शाषन था वो चल रहा था अमेरिका डारेक्टल जालो वनना तुम्हें अमेरिका से लड़ना पड़ेगा अब जापान जापान को यह बात अच्छी नहीं लगी तो जापान ने डिसाइड किया कि इन दोनों से युद्ध करेगा यानि कि अमेरिका और ब्रिटिश से लड़ाई करेगा तो अमेरिका की जो बहुत बड़ी इन अच्छी शेना थी वहाँ पर एक पल हाबर में अना एक नौ सैनिक जो अड़ा था इनका तो जापान ने दिसम्बर 1941 में उस पर हमला कर दिया और उस हमले में बहुत सारे जो जहाजती उनके वह जल के खतम हो गये बहुत सारे जो सैनिक थे वह भी मारे गये तो इस से अ अमेरिका जो है तिल मला गया था यहनी कि गुस्दे में आ गया था पूरा तो फिर अमेरिका ने जो ब्रिटिश थे उनके साथ मिलके और चाइना जो थे चाइना सेना के साथ उनके साथ मिलकि 잡 Downton को कई जिए से पीचे धकेला यानिकि अटै कि हरादिया उनको और उनको सम एटम बम बना लिया था नया नया बनाया था उसने तूस लिए अमेरिका चाहता था कि अब इसका यूस कर आजाए क्योंके अमेरिका में गुशा भर जो था हिरोशिमा उसके ओपर मंडराने लग गया तो उस बॉंबर में जो था एटम बम रखा हुआ था अब आस्मान में जो हवाई जासता उसको देखने के लिए बहुत सारे लोग वहां पर नीचे जापान के जो हिरोशिमा था उस शहर से बहुत सारे लोग उसे देख रहे गे तो जैसे ही अमेरिका ने एटम बम हिरोशिमा के ऊपर गिराया एक बहुत बड़ा आग का गोला बन गया और इसकी चोड़ाई लगबत तीन किलोमेटर थी और फूंचा ही समझ सकते हैं 14 किलोमेटर तक थी तो यह जो आग का जो गोला बन गया था यह बहुत बड़ा थ और इससे एक बहुत बड़ा बहानक तूफान उठा जिसने सब कुछ तहस्नेस कर दिया इस बम की गिरने की वज़े से 80,000 लोग एक जटके में खतम हो गए और इस बम का नाम था लिटिल बॉइ यह बम इतना खतरनाग था कि ऐसे लग रहा था कि जैसे आस्मान में एक साथ हजारों सूरूज आ गए होग्यों और इसकी जो गर्मी थी इसकी जो हीट थी वो 10 लाग डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गई थी आप सोच सकते हैं 10 लाग डिग्री सेल्सियस एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है न तो अगर हजारों सन एक ही सन अगर आ जाता है तो हमें कितनी गर्मी फील होती है अगर हजारों सन एक साथ आ जाएं तो क्या कोई बच पाएगा दस लाग डिग्री सेल्सियस की जो गर्मी थी उसकी जद में जो भी आया वो सब कुछ तहस्नेयस हो गया सब कुछ भाब बनके उड़ गया कुछ भी नहीं रहा होगा कि बॉब गिरार उसकी बाद जो लोग थे वो बॉब की जैसे जल मर गए है या है न ऐसा नहीं जो जो उसके आसपास रहोंगे सब कुछ भाब बन गया वहां पर जापान फिर भी नहीं माना फिर भी रुका नहीं तो इसके तीन दिन बाद फिर एक और एटम बम नागा शाकी पर गिराय गया और इस हमले में 40,000 लोग मारे गए तब इसके बाद जापान ने सरेंडर किय और World War II भी यहां पर फिनिश हो गया था खत्म हो गया था अधम बम के भारे में तो आपने जान लिया है आप बात करते हैं कि इसे किसने बनाय था तो एटम बम को बहुत सारे देश मिलकर बना रहे थे बहुत सारे डेश अलग अलग करके बना रहे थे उसमे एक जेर्मनी भ उनके उपर अत्याचार सुरू कर दिये यह मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था यहुदियों को के उपर इटलर ने बहुत सारे अत्याचार किये थे उस वज़े से अलबर्ट आइंस्टीन अगर आपने नाम सुना होगा साइंटिस्ट का आइंस्टीन का नाम सभी ने सुना है तो वो भी और बहुत सारे और भी ऐसे साइंटिस्ट जो है अमेरिका में जाके बस गए तो आइंस्टीन की सला पर अमेरिका ने यह स्टार्ट किया था और इस प् उपन हाइमर जो थे वो उनके फ्रेंडस बहुत कम होते थे हैं न तो अपने जो बुक्स थी उनहीं को अपने फ्रेंडस बना लेते थे इससे उन्होंने जो है देरे देरे जो है संस्कृत लैंगोजे सीखनी भी सुरू की और इन्होंने 1930 के आसपस Sanskrit Language में इंटरेस्ट लेना शुरूर कर दिया था और इसकी वज़ा कौन थे Swami Vivekanand जो है USA गहते बहुत पहले बहुत पहले यानि कि उनकी मिर्त्व के बाद इनका जन्म हुआ था OpenHiner का Swami Vivekanand ने वहाँ पे Bhagavat Gita को translate करवाय था English में तो जो OpenHiner थे इन्होंने भी भगवत गीता को पढ़ने के लिए Sanskrit Language सीखना स्टार्ट किया और बहुत जल्दी इन्होंने Sanskrit Language सीख ली फिर इन्होंने भगवत गीता पढ़ी तो इतने ज़्यादा मतब ये inspired थे भगवत गीता से कि एक बार इनके जो पापा थे वो उनके लिए जो है क्रिसलर खरीद कर लेके आये थे तो उन्होंने इसका नाम जो है गरूड रख दिया था गरूड कौन थे भगवान विश्नु की सवारी थी तो जापान पे एटम बम गिराने से पहले इन्होंने एटम बम का परिक्शन कर लिया था जुलाई 1945 में न्यू मैक्सिप को में पहला एटम बम जो है उसका बिस्पोर्ट कर लिया गया था और उससे दो दिन पहले इन्होंने गीता का इस्लोक पड़ा था और उसके बाद इन्होंने बिस्पोर्ट करने के बाद जो सक्सेस्पुली बिस्पोर्ट हो गया था तो ओपर हाइमर ने गीता के हवाला देते हुए यह का था ति अब मैं भी मिर्ट बन गया हूँ दुनिया का विनाशक क्युक करते है तुम दूख थाह साथ हूँ लुक का परसे लुट हैंधु छुट कर्प़ कई अस्पविश हैंधर हैंविश प्रखवगग जैन्हेंज पस्ट्रबाट प्राम्नृ बट्स्रफवग गजह था विस्प्त प्रश्व बिस्प्त्रव श्रभग जिस्प्ट्वज यह 1965 की बात है एक इंटर्व्य देते भी ओपन हायमर बोलते हैं कि मुझे भगवत गीता की लाइन्स याद आई थी जब स्री कृष्ण अर्जुन को समझाने की कोशिश कर रहे थे और जब अर्जुन माना नहीं है ना तो कृष्ण ने अपना विराट रूप दिखाया विराट रूप दिखाते वे उन्होंने बोला था कि अब मैं संसार का नास करने वाली मिर्ट बन गया हूं यानि कि मैं इस पूरे संसार को नस्ट कर सकता हूं ये कृष्ण के शब्द थे ये बोले थे ओपनाय मर ने हम कह सकते हैं कि ये जो है प्रेरित हुए थे हैंने उन्हें प्रेरना लीती इंस्पैर्ड हुए थे महाबारत से हैंना क्योंकि महाबारत में ब्रह्मास्त का वर्णन अल्रड़ी है और गीता में इस बारे में लिखा गया है कि प्रमास्त है वो जो है दुएं और आग का एक गोला है जो दस अजार सूरियों के समान चमकीला होता है और इससे सब कुछ तहसन है सोजाता है तो अगर अपने इतियास में मोहन जोड़ो और हडपा की जो सब्वेता है उसकी खोजों के बारे में पड़ा होगा तो उन जगव मेंसे एक जगव है जोधफूर तो उस वहाँ पर पचास गस के आसपास का जो छेत्र है वहाँ पर यह पाया गए कि सबी चीज़ें आपसमें जुड़ी भी थी आना और कांश में बदल गई ती सारे के सारे communist यह यहान में कि कांश बन गई थी यानि कि वैसी था जैसे हिरो शीमा में था और ऐसा तब ही हो सकता है कि जब वहाँ पे कोई atom bomb फटा हो लेकिन इतने साल पहले तो atom bomb फटने का कोई मतलब था नहीं क्योंकि atom bomb तो बहुत 1945 में बना था तो इससे भी कुछ लोग ये relate करते हैं कि हो सकता है कि वह इसी तरह का कोई atom bomb जिसको ब्रहमास कहते हैं महाबारत में वह रहा हो जब ओपन हाइमर से किसी ने पूछा कि आपने पहले प्रमाण बिस्पोर्ट कर लिया है successfully तो ओपन हाइमर का जवाब था हाँ modern जवान में पहला प्रमाण बम तो उन्होंने ऐसा इसलिए बोला था क्योंकि उनको लगता था कि इससे पहले भी प्रमाण बम का इस्तिमाल हो चुका है और जिस प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे थे उस प्रोजेक्ट का नाम ही Trinity था और Trinity का मत्तव होता है त्रिदेव त्रिदेव का मत्तव होता है ब्रह्मा विष्णु एंड महेश तो इस एटम बम को बनाने के बाद ओपन हैमर थे वो बहुत दुखी हुए थे उन्होंने ये तक भी कहता है कि मेरे हाथ जो है खुन से सने हुए है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और ये जानकर ये अच्छी लगी हो तो किरप्या वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो इस वीडियो में इतना ही फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तो थैंक्स पो वाचिंग देस वीडियो